स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं सविता। दोस्तों, ये क्लास है बीएड फर्स्ट ईयर की, जिसमें आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं पेपर सेकंड को। तो ये पेपर सेकंड की पहली क्लास होगी, जिसमें आज हम पढ़ेंगे शिक्षा मनोविज्ञान या Educational Psychology के बारे में जानेंगे, इसका अर्थ क्या है, इसकी परिभाषा और इसकी प्रकृति के बारे में। ये टॉपिक, अ, पेपर सेकंड का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हर बार एग्ज़ाम में देखने को भी मिलता है, तो इसे बहुत ही डिटेल से कवर किया जाएगा इस वीडियो में। आप सब लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। अगर बात करें पेपर फर्स्ट की, तो मैंने 10 से 12 क्लासेस दी हैं और आगे भी उसे कंटिन्यू किया जाएगा और इसी चैनल पर आपको पेपर थर्ड की क्लासेस भी मिलेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को, जानेंगे शिक्षा मनोविज्ञान क्या है, इसका अर्थ। सबसे पहले इसका अर्थ जानते हैं, यानी कि मीनिंग ऑफ Educational Psychology के बारे में देखिएगा। वास्तव में शिक्षा मनोविज्ञान क्या है? यह मनोविज्ञान की ही एक क्या है, शाखा है। ये दो शब्दों से मिलकर बनाया गया है, शिक्षा और मनोविज्ञान। तो शिक्षा आप सभी जान रहे हो और मनोविज्ञान क्या होता है, मन का विज्ञान। तो शिक्षा से संबंधित अब इस शब्द का अर्थ क्या हुआ, यानी कि इसका शाब्दिक अर्थ क्या बना, शिक्षा संबंधी मनोविज्ञान अथवा शिक्षा की प्रक्रिया में मानव व्यवहार का एक वैज्ञानिक अध्ययन ही क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान है। अगर आसान भाषा में कहें तो शिक्षा से संबंधित जो मनोविज्ञान है, यानी कि व्यवहार, मानव के व्यवहार का अध्ययन है, वही क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान है। आगे देखिएगा, मनोविज्ञान शैक्षिक समस्याओं को हल करने में मनोविज्ञान, अ, मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का प्रयोग करता है। तो स्किनर ने यहाँ पर कुछ लिखा है कि शिक्षा मनोविज्ञान अपना अर्थ शिक्षा से जो सामाजिक प्रक्रिया है, शिक्षा क्या है, एक सामाजिक प्रक्रिया है, और मनोविज्ञान से जो व्यवहार संबंधी एक विज्ञान है इसे ग्रहण करता है। ये कहना किसका है, स्किनर महोदय का कहना है। आगे देखिएगा, शिक्षा मनुष्य के व्यवहार में परिवर्तन करती है और मनोविज्ञान ऐसा विज्ञान है जो मानव व्यवहार के सभी रूपों का अध्ययन करता है, जो भी रूप है मानव व्यवहार के सभी चीज़ों का अध्ययन करता है। तो इस तरीके से शिक्षा और मनोविज्ञान दोनों ही मानव व्यक्तित्व के विकास से ही संबंधित हैं, कहीं ना कहीं या रिलेटेड है। शिक्षा मनोविज्ञान का आधार ही ये मनोविज्ञान है। जिस तरीके से सामान्य मनोविज्ञान व्यक्तिगत आचरण के अध्ययन और नियमों का अध्ययन करता है, उसी तरीके से शिक्षा मनोविज्ञान एक विशेष प्रकार के व्यक्ति यानी कि विद्यालय अथवा विद्यालय के बाहर शिक्षा प्राप्त करने वाले जो विद्यार्थी हैं उनके आचरण और उनके व्यवहार का अध्ययन करता है, चाहे वो विद्यालय में हो या फिर विद्यालय के बाहर शिक्षा प्राप्त कर रहे हों, उन सभी के व्यवहार का शिक्षा मनोविज्ञान उन बा-, बच्चों के व्यवहार का अध्ययन करता है। इसका अध्ययन क्षेत्र अत्यंत संकीर्ण है और विशिष्ट भी है।
शिक्षा मनोविज्ञान अपने विषय के अध्ययन हेतु सामान्य मनोविज्ञान की पद्धतियों का प्रयोग करता है और वह बालक के स्वाभाविक, उसके व्यवहार, उसकी प्रवृत्तियों का शैक्षिक परिस्थितियों में अध्ययन करता है और शिक्षा संबंधी समस्याओं का विवेचन भी करता है, विश्लेषण करता है और उसकी, उसका समाधान भी प्रस्तुत करता है। तो ये सारी चीज़ें शिक्षा मनोविज्ञान का कार्य होता है। आगे देखिएगा, स्किनर महोदय ने एक और कथन यहाँ पर लिखा कि शिक्षा मनोविज्ञान उन खोजों का, उन खोजों को शैक्षिक परिस्थितियों में प्रयोग करता है जो कि विशिष्ट और मानव प्राणियों के अनुभव और व्यवहार से संबंधित है। आगे गौर कीजिएगा कि शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत उन प्रक्रियाओं का भी अध्ययन किया जाता है जो मानव व्यवहार को कहीं ना कहीं प्रभावित करती हैं। मनोविज्ञान के अंतर्गत केवल सिद्धांतों का प्रतिपादन ही नहीं किया जाता, केवल सिद्धांत ही नहीं होते, बल्कि यह बताने का प्रयास भी किया जाता है कि मनोविज्ञान, मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का उपयोग करके किस तरीके से हम अपने जीवन को स्वस्थ और समृद्धशाली बना सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों का प्रतिपादन करता है शिक्षा मनोविज्ञान। तो ये क्या था, शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ था जो आपने देखा है। आगे हम परिभाषा देखेंगे जिसके द्वारा आपको और भी अच्छे से इसका अर्थ क्लियर हो जाएगा। देखिएगा, शिक्षा मनोविज्ञान की कुछ परिभाषा दी गई है। पहली परिभाषा है क्रो एवं क्रो के अनुसार इन्होंने कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से वृद्धावस्था तक, जब तक वह बूढ़ा नहीं हो जाता, यानी कि जन्म से वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन करता है और उसकी व्याख्या करता है। अगली परिभाषा है प्रोफेसर ट्रो की। इन्होंने कहा शिक्षा मनोविज्ञान वह है जो कि शैक्षणिक परिस्थितियों का मनोवैज्ञानिक रूप से अध्ययन करता है। आगे देखिएगा, अगली परिभाषा नल एवं अन्य के अनुसार है कि शिक्षा मनोविज्ञान मुख्य रूप से शिक्षा की सामाजिक प्रक्रिया से परिवर्तित है या निर्देशित होने वाले मानव व्यवहार के अध्ययन से संबंधित है। आगे देखिएगा, सौर्य एवं टेलफोर्ड के अनुसार एक परिभाषा है कि शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य संबंध किससे है, सीखने से है। इनके अनुसार यह मनोविज्ञान का वह अंग है जो कि शिक्षा के मनोवैज्ञानिक पहलुओं के वैज्ञानिक खोज से संबंधित है। स्किनर ने कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान मानवीय व्यवहार का शैक्षिक परिस्थितियों में अध्ययन करता है और इसका अर्थ यह है कि शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध उन मानवीय व्यवहार अथवा व्यक्तित्व के अध्ययन से है जिसका उत्थान, विकास और निर्देशन शिक्षा की सामाजिक प्रक्रिया के अंतर्गत ही होती है। तो ये सारी परिभाषा जो आपने देखी है, इसके द्वारा आपको अर्थ और भी अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अब देखिएगा कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति क्या है, यानी कि नेचर ऑफ Educational Psychology के बारे में।
तो देखिएगा कि कोई भी विषय अपना शास्त्र विज्ञान तभी माना जाता है जब उसके अंतर्गत वैज्ञानिक पद्धतियों के द्वारा ज्ञान प्राप्त किया जाता है, तभी ना वो विषय शास्त्र विज्ञान कहलाता है। शिक्षा विशेषज्ञों का कहना है कि शिक्षा मनोविज्ञान अपने विभिन्न खोजों हेतु वैज्ञानिक पद्धतियों का आश्रय लेता है। उनसे जो निष्कर्ष हमें प्राप्त होते हैं उसी के आधार पर शिक्षा की समस्याओं का समाधान किया जाता है और साथ ही छात्रों की उपलब्धियों के संबंध में भविष्यवाणी भी करता है। तो जिस तरीके से एक वैज्ञानिक कई सारे तथ्यों का निरीक्षण और परीक्षण करके उसके संबंध में कुछ निष्कर्ष निकालता है, कुछ नियम प्रतिपादित करता है, उसी तरीके से एक क्लास में शिक्षक की किसी समस्या का अध्ययन करना और उसका विश्लेषण करना, फिर उसका हल करने का उपाय निश्चित करता है। कौन? एक शिक्षक करता है ना ऐसा क्लास में। तो यही कहा गया उसी प्रकार से जैसे कि वैज्ञानिक विभिन्न तथ्यों का निरीक्षण परीक्षण करके निष्कर्ष निकालते हैं, उसी प्रकार से एक टीचर भी अपने क्लास की समस्या का पहले अध्ययन करता है, फिर उसका विश्लेषण करता है और उस पर अपना हल निकालता है, कोई उपाय सोचता है। वैज्ञानिक पद्धति के प्रयोग के फलस्वरूप शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति जो है ये वैज्ञानिक मानी जाती है। अब आगे देखिएगा, क्रो एवं क्रो ने यहाँ पर कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान को व्यवहारिक विज्ञान माना जा सकता है क्योंकि वह क्या है, मानव व्यवहार के संबंध में वैज्ञानिक पद्धति से निश्चित किए गए सिद्धांतों एवं तथ्यों के अनुसार सीखने की व्याख्या करने का प्रयत्न करता है। सौरे एवं टेलफोर्ड ने कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान अपनी खोज के प्रमुख उपकरणों के साथ में विज्ञान की विधियों का प्रयोग करता है। तो ये रही कुछ यहाँ पर शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति के विषय में कुछ बातें। तो दोस्तों I hope आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा। हालांकि अभी ये टॉपिक पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है, इसमें कुछ चीज़ें अभी बची हुई हैं जो आपको नेक्स्ट क्लास में देखने को मिलेंगी। तो आज ये क्लास बस यहीं तक रखते हैं। आपको अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।